फ्रेंड्स, क्या पहले आपने आटा की इतनी खस्ता मठरी खाई है? तो आज हम बनाएंगे आटा की खस्ता मठरी। ये बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही हेल्दी होती है, खाने में भी टेस्टी है और बहुत ही क्रिस्पी बनती है। तो फ्रेंड्स, इसको हम इस त्यौहार पर भी बना सकते हैं या हम इसको वैसे भी कभी भी बना सकते हैं। ये खाने में बहुत ही टेस्टी होती है, बच्चों को बहुत पसंद आती है। इसके लिए मैंने लिया है एक कढ़ाई, इसमें ऐड कर देते हैं दो टेबल स्पून ऑयल। आप तो कोई भी ऑयल यहाँ पर ऐड कर सकते हैं, चाहे तो इसमें घी भी ऐड कर दीजिए, जिससे मठरी जो है बहुत ही खस्ता बनती है। साथ में इसमें आधा चम्मच जीरा और आधा चम्मच ही यहाँ पर अजवाइन ऐड कर देंगे और ऐड करेंगे इसमें एक चम्मच सफ़ेद तिल। तिल को भी हम यहाँ पर अच्छे से थोड़ा सा चटका लेंगे, जैसे ही ये हमारी तिल चटक जाएगी। और हम इसमें ऐड करेंगे चार से पाँच हरी मिर्च और एक इंच अदरक के टुकड़े को हमने यहाँ पर थोड़ा सा कूट लिया है और इसको भी हम इसके साथ ही थोड़ा सा भून लेंगे। और जैसे ही हमारा ये भुन जाएगा, साथ में इसमें ऐड करना है एक चम्मच कसूरी मेथी और थोड़ा सा हरा धनिया बारीक काट कर इसमें ऐड करना है और इसको थोड़ा सा हम इस भून लेंगे। जैसे ही धनिया थोड़ा सा भुन जाएगा, इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, इसलिए धनिया को आप इसी टाइम पे यहाँ पर थोड़ा सा भून लीजिएगा। धनिया भूनने के बाद इसमें ऐड करना है वन फोर्थ कप पानी। पानी हमें बहुत ज़्यादा यूज़ नहीं करना है, बस थोड़े से पानी में ही हमारा डो लगकर तैयार हो जाएगा। तो पानी में हम बॉयल आने देंगे। जैसे ही बॉयल आ जाएगा तो हम यहाँ पर एक चम्मच नमक और यहाँ पर चिली फ्लेक्स आधा टेबल स्पून ऐड कर देंगे। आप चाहे तो यहाँ पर काली मिर्च भी कूट कर ऐड कर सकते हैं। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर लीजिए। अब इसमें ऐड कर देते हैं गेहूं का आटा, जो रेगुलर चपाती बनाने वाला जो आटा होता है बस वही यहाँ पर ऐड करना है। और दो से तीन चम्मच हमने यहाँ पर सूजी का यूज़ किया है और इसको भी अच्छे से इसी आटे में मिक्स कर देंगे, जिससे जो नाश्ता हमारा जो मठरी है वो बहुत ही खस्का बनेगी। तो इसलिए हमने इसमें मठरी ऐड कर दी है, सॉरी सूजी हमने यहाँ पर ऐड की है। और इसको हमें एक से डेढ़ मिनट तक आटे को और सूजी को दोनों को भून लेना है। बहुत ज़्यादा नहीं भूनेंगे, हल्का सा हमें भूनना है, जैसे कि हल्का सा इसका कलर चेंज हो जाए तो हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। लीजिए फ्रेंड्स, इसका कलर हमारा चेंज हो गया है तो गैस का फ्लेम हम ऑफ करके एक मिनट के लिए ढककर छोड़ देंगे। अब इसको हमने एक दूसरी बाउल में ट्रांसफ़र कर लिया है, थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। यहाँ पर हमने दो आलू को बॉईल करके छील लिया है और अब हम इसको कद्दूकस कर लेंगे। तो कद्दूकस मैं यहाँ पर छोटे वाले कद्दूकस से कर रही हूँ। तो दोनों आलूओं को कद्दूकस कर लेना है। इस आटे में हमें बिल्कुल भी पानी ऐड नहीं करना है। ये डो जो है वो हमारे से आलू के मॉइस्चर से यहाँ पर लग कर तैयार होगा। तो आलू को हमें कद्दूकस करना है, मैश नहीं करना है बिल्कुल भी।
इससे बहुत सारे लम्स रह जाएंगे। तो हमने यहाँ पर कद्दूकस आलू को कर लिया है। अब आटा और आलू को दोनों को हमें अच्छे से मिला देना है। एक डो जैसा यहाँ पर तैयार करना है। डो बिल्कुल भी ढीला नहीं होना चाहिए, इसको थोड़ा सा सख्त ही लगाएंगे। तो अच्छे से मसलते हुए हम यहाँ पर डो तैयार कर लेंगे। तो दो आलूओं में और वन फोर्थ कप पानी में हमारा डो बहुत ही आसानी से लगकर तैयार हो जाएगा। इसमें बिल्कुल भी पानी ऐड नहीं होगा, ये बहुत ही आसानी से लगकर तैयार। ये देखिए बिल्कुल सॉफ्ट सा हमारा यहाँ पर डो लग गया है। ये देखिए फ्रेंड्स, डो बनकर तैयार है। और आप देखिए इसमें डो को तोड़ने पर देखिए कितना अच्छी सी जालियाँ और दिख रहे हैं। तो चलिए अब हम इसको बेल लेते हैं। तो इसको हमें थोड़ा बड़े साइज़ का बेलेंगे। तो यहाँ पर लोई को हमने प्रेस कर दिया है। ये आटे हमने लगाया है तो यहाँ पर ये थोड़ा सा किनारों में फटता है, तो हम इसको किनारों से दबाते हुए इसको अच्छे से बेल लेंगे। तो लीजिए किनारे थोड़ा सा हमारे फटे फटे हैं, कोई नहीं, जब ये हम इसको काटेंगे तो ये ठीक हो जाएंगे। तो हमने यहाँ पर एक कटर लिया है और कटर की हेल्प से हम यहाँ पर इसको लंबी लंबी स्ट्रिप जैसा हम यहाँ पर बनाकर तैयार कर देंगे। आप चाहें तो इसको चाकू से भी बनाकर तैयार कर सकते हैं। और अब मैं इसको दूसरी साइड से भी काट कर तैयार कर लूँगी। तो इस तरीके के मैंने लंबे लंबे पीसों में सारी मठरी को यहाँ पर काट कर तैयार कर लिया। आप चाहे तो इसको छोटा भी काट कर तैयार कर सकते हैं। तो देखिए इसकी थिकनेस मैंने यहाँ पर बस इतनी ही रखी है। और जो किनारों में हमारा जो फटा भाग था उसको हम इस तरीके से निकाल देंगे, उसको बाद में दोबारा से बनाकर तैयार करेंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, ये मठरी हमारी यहाँ पर कट गई है और अब हम इसको एक प्लेट में निकाल लेते हैं। ये मठरी आपस में एक दूसरे के साथ बिल्कुल भी चिपकती नहीं है, आप इसको कैसे भी रख सकते हैं। तो लीजिए मठरी हमारी कट गई है और अब चलते हैं गैस की तरफ। तो गैस का फ्लेम हमने यहाँ पर हाई करके छोड़ दिया था। तो ऑयल हमारा अच्छे से गर्म हो गया है और अब हम यहाँ पर मठरी को ऐड कर देंगे। बहुत ज़्यादा नहीं ऐड करेंगे, जितनी कढ़ाई में ऑयल के अंदर आए बस उतने ही हमें यहाँ पर मठरी को ऐड करना है। और बस थोड़ी देर हमें एक साइड से इसको पकते पकने देना है। इसको तुरंत ही हम लगातार नहीं चलाएंगे, जैसे ही एक साइड ये पक जाएगी हल्की सी तो इसके बाद हम इसको चलाना स्टार्ट करेंगे। तो इसको हमें अब लगातार धीरे धीरे थोड़ी थोड़ी देर में इसको चलाते रहेंगे, वरना ये एक साइड से ज़्यादा सिक जाएगी और दूसरी साइड से सिक नहीं पाएगी। तो इसलिए हमें इसको लगातार चलाते रहना है। इसको हम तब तक चलाएंगे जब तक कि हल्का सा गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। तो देखिए लाइट ब्राउन ये हो गया है और अच्छा सा क्रिस्पी सा हमारी मठरी जो है अच्छे से सिक गई है। तो हम इसको निकाल लेते हैं।
तो ये लीजिए फ्रेंड्स, हमारा एक बैच यहाँ पर बनकर तैयार है। इसी तरीके से दूसरे बैच को भी बनाकर तैयार कर लेना है। तो लीजिए, आप इसकी आवाज़ से ही समझ गए होंगे कि मठरी कितनी खस्ता बनी है और बहुत ही टेस्टी लगती है ये मठरी खाने में। ये देखिए कितनी जालीदार हमारी ये मठरी बनकर तैयार हुई है। इसको तोड़कर दिखाते हैं। ये देखिए एकदम क्रिस्पी बनती है मठरी। तो आप इस मठरी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर, कर लीजिएगा। और अब हम मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।